Assalamu Alaikum.
वालेकुम अस्सलाम अब्बू।
तो तुम आज की कहानी के लिए तैयार हो?
हाँ।
ठीक है, गौर से सुनो। बिस्मिल्लाह। पैगंबर यूसुफ अलैहिस्सलाम और बादशाह का ख्वाब। पिछली मर्तबा हमने देखा कि बेगुनाह होने के बावजूद यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैदगाह में डाल दिया गया। कैद में रहते हुए ही पैगंबर को अपने तीसरे इम्तिहान का सामना करना था। इसी वक्त अल्लाह सुब्हान ताला ने पैगंबर को एक बहुत ख़ास तोहफे से नवाजा था। उन्हें ख्वाबों की ताबीर की काबिलियत अता की गई थी। दूसरे कैदी ये जानते थे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम बहुत इल्म रखने वाले, एक रहमदिल और नेक इंसान हैं। वो उन्हें बहुत मोहब्बत और इज्जत देते। उसी वक्त कैद खाने में दो और लोगों को लाया गया। उनमें से एक बादशाह का साकी और दूसरा उनका खानसामा था। उसी रात उन दोनों ने एक अजीबो गरीब ख्वाब देखा। जब वो जागे तो उलझन में पड़ गए, क्योंकि वो उस ख्वाब का मतलब नहीं जानते थे। अगले दिन जब उन्होंने पैगंबर को देखा तो उन्हें एहसास हुआ कि ये कोई आम मुजरिम नहीं है। वो उनके पास गए और उन्हें अपने ख्वाब के बारे में बताया। मैंने एक बहुत अजीब ख्वाब देखा। मैंने देखा कि मैं एक जगह खड़ा हूं और मेरे सर के ऊपर एक रोटी रखी है। वहां दो चिड़ियां हैं जो मेरे सर के ऊपर रखी रोटी खा रही हैं। ये सुनने के बाद पैगंबर ने सबसे पहले अल्लाह सुब्हान अल ताला का नाम लिया। फिर उन्होंने उसे उस ख्वाब की ताबीर समझाई। ख्वाब की ताबीर ये थी कि खानसामे को सूली पर चढ़ाया जाएगा जब तक कि उसकी मौत ना हो जाए। फिर पैगंबर ने बादशाह के साकी से उसके ख्वाब के बारे में पूछा।
मैंने देखा मैं महल के अंदर खड़ा हूँ
साकी ने कहा।
और बादशाह का जाम भर रहा हूँ।
पैगंबर ने कुछ देर इबादत की और फिर बोले कि साकी जल्दी ही आजाद हो जाएगा और वो बादशाह की फिर खिदमत करेगा। पैगंबर ने साकी से कहा कि वो बादशाह से उनके बारे में बात करे और उन्हें बताए कि एक बेकसूर इंसान को कैद में रखा गया है जिसका नाम यूसुफ है। ख्वाबों की जो ताबीर पैगंबर ने बताई थी वो सही हुई। खानसामे को सूली पर चढ़ाया गया जैसा कि पैगंबर ने कहा था।
साकी भी महल में वापस लौट गया। लेकिन जैसे ही वो खिदमत में लौटा, शैतान ने उसे पैगंबर की बात भुला दी और इसी वजह से यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुछ और साल कैद में बिताने पड़े। कुछ सालों बाद एक रात को बादशाह अपने महल में सो रहा था। उस रात बादशाह ने एक अजीब ख्वाब देखा। अपने ख्वाब में उसने देखा कि वो नील नदी के किनारे पर खड़ा है। उसने देखा कि पानी कम होता जा रहा है और जमीन नजर आने लगी है। उसने देखा कि मछलियां बगैर पानी के उछल कूद कर रही हैं। फिर उसने नदी में से सात मोटी गायों को निकलते हुए देखा, जिनके पीछे सात दुबली गाय थीं। दुबली गायों ने अब मोटी गायों को निगलना शुरू कर दिया। बादशाह ये देखकर बहुत डर गया। फिर उसने नदी किनारे सात हरे रंग के भुट्टे के पौधे उगते देखे। अचानक वो गायब हो गए और उनकी जगह पर सात सूखे भुट्टे के पौधे नजर आए। बादशाह अपने ख्वाब से डरकर जाग गया। वो हैरान और परेशान था क्योंकि वो अपने ख्वाब का मतलब नहीं जानता था। अगले दिन मौलवी समेत उसने अपने कुछ खास लोगों को मशवरे के लिए तलब किया और ख्वाब के बारे में बताया। अय्यार ने कहा, ये एक बहुत उलझा हुआ ख्वाब है। ये ये कैसे मुमकिन हो सकता है? मौलवी ने कहा, शायद रात का खाना ज्यादा भारी हो गया। शायद आप बिना रजाई के सो गए होंगे। वजीर आला ने कहा। सभी ने कहा कि वो बस एक बुरा ख्वाब था और फिक्र की कोई बात नहीं। खबर साकी तक पहुंची। उसे वो ख्वाब याद आया जो उसने कैद में देखा था और अचानक यूसुफ अलैहिस्सलाम की याद आई। पैगंबर के बारे में बताने के लिए वो बादशाह की तरफ दौड़ा।
उसने आपको पैगाम दिया था कि वो बेगुनाह है, लेकिन मैं भूल गया।
उसने बादशाह से कहा, जब उसने तफसील से बताया कि कैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कैद में उसके ख्वाब की ताबीर की थी, तो बादशाह ने उसे पैगंबर से मिलने को भेजा। साकी पैगंबर से मिला और उसने उन्हें बादशाह के ख्वाब के बारे में बताया। पैगंबर ने अल्लाह की इबादत की और फिर ख्वाब की ताबीर समझाई। रियासत में सात साल अच्छी फसल होगी। उन्होंने कहा, अगर जमीन की अच्छे से जुताई की गई तो फसल अच्छी होगी और लोगों के पास खाने को जरूरत से ज्यादा होगा। इसके बाद रियासत में सात सालों तक सूखा पड़ेगा, लोगों के पास खाने को नहीं होगा और पूरे मिस्र में खाने की कमी होगी।
जब साकी ने बादशाह को ख्वाबों की ताबीर बताई तो बादशाह बेहद खुश हो गया। उसने पैगंबर की रिहाई का हुक्म दिया और उन्हें उसके सामने लाने को कहा। जब बादशाह का खबरी पैगंबर को रिहा करने पहुंचा तो उन्होंने कैद खाने से निकलने के लिए इनकार कर दिया। मैं जब तक बेगुनाह साबित नहीं हो जाता तब तक कैद खाना नहीं छोड़ूंगा, उन्होंने उनसे कहा। खबरी बादशाह के पास लौट आए। यूसुफ कहाँ है? बादशाह ने पूछा। क्या मैंने तुम्हें उसे आजाद करने का हुक्म नहीं दिया था? जब तक वो बेगुनाह साबित नहीं हो जाता वो नहीं आएगा, उन्होंने जवाब दिया। अब बादशाह को एहसास हुआ कि पैगंबर को फिजूल में ही कैद में रखा गया है, लिहाजा उसने तहकीकात का हुक्म दिया। वजीर आला की बीवी जुलेखा को दीवान आम में लाया गया और उन खास लोगों की बीवियों को भी जो शानदार दावत में शामिल थीं। दास्तान यूसुफ क्या है? बादशाह ने उनसे पूछा। क्या यह सच है कि उसने वजीर आला की बेगम के साथ बुरा बर्ताव किया था? उसने कुछ नहीं किया, एक औरत ने कहा। उसने कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, दूसरी ने कहा। वो फरिश्तों जितना मासूम है, एक और ने कहा। अब सबकी निगाहें जुलेखा की तरफ टिक गईं। उसका चेहरा लटक गया। जब से पैगंबर कैद में थे वो तभी से बहुत उदास थी। गलती मेरी थी, उसकी नहीं, उसने दिलेरी से कबूल किया। तो वो बेगुनाह है जैसा कि वो कहता है, बादशाह ने कहा। जब पैगंबर को महल लाया गया तो बादशाह उनकी खूबसूरती देखकर दंग रह गया। उसने उनके इल्म का इम्तिहान लेने के लिए उनसे कुछ देर बात की। पैगंबर के जवाबों ने बादशाह को हैरत में डाल दिया और वो जान गए कि वो वाकई बेहद अक्लमंद हैं। और इसी दरमियान ख्वाब का जिक्र निकला। पैगंबर ने बादशाह को मशवरा दिया कि उन्हें आने वाले सूखे की तैयारी करनी चाहिए। उन्होंने बादशाह को बताया कि इस सूखे का दायरा महज मिस्र तक ही नहीं रहेगा, बल्कि आस पड़ोस के मुल्कों पर भी इसका असर होगा। बादशाह ने पैगंबर को अनाज की देखरेख के लिए तैनात किया। मुल्क में फसल की देखरेख अब उनकी जिम्मेदारी थी और आने वाले सूखे की तैयारी भी। वक्त का पहिया अब घूम गया था। पैगंबर जो कुछ महीनों पहले कैद में थे, अब मिस्र के सबसे आला अफसर थे। सात अच्छे सालों के दौरान पैगंबर ने फसल का अच्छी तरह ख्याल रखा, बहुत अच्छी तरह खेतों की जुताई की और अनाज को जमा कर लिया। उन्होंने पूरी मुस्तैदी और वफादारी से अपना फर्ज निभाते हुए आने वाले बुरे सालों के लिए अनाज बचा कर रख लिया।
फिर क्या हुआ?
बाकी कहानी मैं तुम्हें कल सुनाऊंगा।
माशाअल्लाह, ये तो बहुत कमाल की कहानी थी। अब्बू, क्या पैगंबर ने फिर अपने वालिद को देखा?
ये जानने के लिए तुम्हें कल का इंतजार करना होगा। <laughs>
ठीक है।
हम्म, तो क्या तुम सवालों के लिए तैयार हो?
हाँ।
ठीक है, मुझे बताओ, पैगंबर की ही तरह कैद किए गए दो लोगों का पेशा क्या था?
हम्म, एक खानसामा था और दूसरा हम्म, साकी।
<laughs> ये सही है। और अब मुझे बादशाह के ख्वाब के बारे में बताओ।
बादशाह ने ख्वाब देखा कि वो नील नदी के पास खड़ा है। जब वो वहाँ खड़े थे तो उन्होंने सात मोटी गाय को पानी से बाहर निकलते हुए देखा और फिर सात पतली गाय बाहर आई और उन सात पतली गाय ने सात मोटी गाय को खा लिया।
माशाअल्लाह। और बाकी ख्वाब?
और फिर बादशाह ने सात भुट्टे के पौधे नदी के पास उगते हुए देखे। ये भुट्टे के पौधे गायब हो गए और उनकी जगह पर सात सूखे पौधे आ गए।
और इस ख्वाब की ताबीर क्या रही?
ख्वाब की ताबीर ये हुई कि मुल्क में सात साल तक अच्छी फसल होगी और अगले सात सालों तक सूखा पड़ेगा।
बहुत अच्छे आमिर। कैद से रिहा होने के लिए पैगंबर ने क्यों इनकार कर दिया?
पैगंबर चाहते थे कि उनकी बेगुनाही साबित हो और इसलिए वो कैद में ही रहे।
फिर एक बार सही। और कैसे बादशाह ने उनकी बेगुनाही साबित की?
बादशाह ने दूसरी औरतों के साथ वजीर आला की बेगम को भी बुलाया और सवाल किया, पर इस बार सभी ने सच्चाई बयां की और पैगंबर बेगुनाह साबित हुए।
बिल्कुल सही मेरे बच्चे। और अब आखिरी सवाल, बादशाह ने पैगंबर को कौन सा ओहदा दिया?
पैगंबर को अनाज की देखरेख का जिम्मा दिया गया।
माशाअल्लाह, तुमने सारे सवालों के सही जवाब दिए। आज के लिए इतना ही। मैं तुम्हें बाकी कहानी कल सुनाऊंगा। शब्बा खैर।
शब्बा खैर अब्बू।